जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट में एक फर्स्ट हाफ का ट्रेंड और उसके बाद सेकंड हाफ और बिल्कुल ही ट्रेंडलेस एक और दिन हमें जाता हुआ दिखाई दिया। तो हम लोग किस तरीके से इस दिन को जो है वो टैकल कर सकते थे, क्या अपनी स्ट्रैटेजीज हो सकती थी, क्या अपना प्लान था, सबसे पहले जो हमने वीकेंड वीडियो में शेयर किया था, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ निफ्टी की, तो इसमें हमने क्लियर कट एक प्लान जो वीकेंड वाली वीडियो में बताया था और साथ में हमने टेलीग्राम ग्रुप पे भी डिस्कस किया था कि गैप अप को अपने को चेज नहीं करना है, एक डिप को हम लोग बाय करेंगे। डिप कहाँ तक का बाय करेंगे, कौन से स्विंग तक का बाय करेंगे, जो प्रीवियस सपोर्ट लेवल था जो इसने ब्रेकडाउन दिया था, अब वो प्रीवियस सपोर्ट एज अ जो है वो प्रीवियस जो रेजिस्टेंस था वो एज अ सपोर्ट एक्ट करना चाहिए दोबारा से गैप अप के बाद। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या डिसीजन लिया था कि 18,040-50 के आसपास एक डिप आएगा, उसको हम बाय करेंगे। तो क्या अपन ने बाय किया उसी तरीके से? बिल्कुल टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन 90,000 से ज़्यादा मेंबर्स हमारे ग्रुप में ऑलरेडी हो चुके हैं। इस ग्रुप के अलावा मैं बार बार बोल रहा हूं, आप किसी और ग्रुप में हैं तो प्लीज़ वहां से एग्जिट कर जाइए, वो ग्रुप फेक है। वहाँ पे आप लोगों को बिना मतलब के ऑफर्स या फिर चीज़ें दिखाई जाएंगी, वो आप ज्वाइन करके बिना मतलब फंस जाओगे और उसके बाद नीचे आके मेरे को गाली दोगे, तो ऐसा मत करिए भाई, ठीक है। और किसी ग्रुप पे है तो प्लीज़ वहाँ से एग्जिट कर जाइए। तो देखो हमने क्या ट्रेड शेयर किया था यहाँ पे, जब वो डिप आया मैंने आपको फिन निफ्टी का 19,100 का कॉल ऑप्शन लेने के लिए बोला सात रुपए में। इसका हाई अपना कहाँ तक लगा है, डबल, ये बहुत आराम से होता हुआ दिखाई दिया है, तो बहुत अच्छा ट्रेड यहाँ पे भी अपना बनता हुआ दिखाई दिया उन्नीस हज़ार एक सौ का कॉल ऑप्शन। उसके बाद एक और हीरो जीरो ट्रेड अपन ने ट्राई किया अठारह सात सौ का पुट ऑप्शन, जब मार्केट जो है ऊपरी लेवल्स पे रेजिस्टेंस ले रहा था, यहाँ पे आप देख रहे हैं मल्टीपल डोजीज मल्टीपल रिजेक्शंस हमें बनते हुए दिखाई दे रहे थे। यहाँ पे अपन ने एक शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट किया था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, जिसमें अठारह हज़ार सात सौ का पुट ऑप्शन छः रुपये में मैंने बोला था, टारगेट इसके नौ दस के आसपास मैंने आपको बोल दिया था, आप ट्रेल कर लीजिए एस एल कॉस्ट पे, बाकी जिसको जिस अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से बुक करना है वो बुक कर सकता है। तो इस हिसाब से अपन लोगों ने दो तरीके से आज ट्रेड इनिशिएट करे, तो डिसेंट डे रहा। देखिए अभी दिन वो नहीं है कि जहां पे अपने को बड़े टारगेट्स जो मिले चार पांच गुना होते हुए हीरो जीरोस दिखाई दे, क्योंकि मार्केट रेंज में फंसा हुआ है, ऊपर जाता है सेलिंग आ जाती है, नीचे आता है बाइंग आ जाती है। ये एक दिक्कत का सबब अभी के लिए बना हुआ है। अब आज कौन सा इंपॉर्टेंट डे है ग्लोबल क्यूज के लिए? देखिए सबसे पहले अमेरिकन मार्केट्स 25 पॉइंट नीचे डाउ फ्यूचर्स है, 25 पॉइंट नीचे नैस्डैक फ्यूचर्स है, कोई क्यूज नहीं है। यूरोपियन मार्केट्स माइनर नेगेटिव में अब चले गए हैं और एशियन मार्केट्स ज़्यादातर बंद है, बट जो ओपन थे वो आज पॉजिटिव थे। देखिए अमेरिका में रैली आई, ठीक है, 4 दिन लगातार डाउ गिरा 1200 पॉइंट और उसके बाद पांचवें दिन रैली हमें आती हुई दिखाई दी। क्या ये डेड कैट बाउंस है क्या? उसका आज बहुत बड़ा टेस्ट होगा। प्लस कल अमेरिका का सर्विसेज पीएमआई डेटा आने वाला है, सर्विसेज और मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आने वाला है, वो बहुत बड़ा एक कैटलिस्ट हो सकता है। उससे पहले हो सकता है लोग थोड़ा प्रॉफिट बुक करने की सोचें या फिर किस हिसाब से पोजीशन बनाएंगे वो आज रात को अपने को पता चल जाएगा, क्योंकि बहुत बड़ा दिन होगा वो, क्योंकि लोग अब अमेरिका में रिसेशन का फियर बहुत ज़्यादा लोगों के मन में आ चुका है और रिसेशनरी फियर्स को अगर दूर करना है तो हमें एक स्ट्रॉन्ग डेटा चाहिए, स्ट्रॉन्ग पीएमआई डेटा चाहिए जो मार्केट को ये बोले कि भाई डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखते हैं अब ये डेटा किस हिसाब से मार्केट जो है वो पचाता है और किस हिसाब का पूरा सस्टेनेबिलिटी हम लोगों को अमेरिकन डेटाज में दिखाई देती है। बट ग्लोबल पिक्चर अभी स्क्यूड है, मैं बिल्कुल कुछ भी अंदाज़ा नहीं लगाना चाहता, इसलिए आज मैंने बोला ही नहीं है कि भाई गैप अप होगा या गैप डाउन, क्योंकि बहुत इनडिसाइसिवनेस मार्केट में अभी के लिए बनी हुई है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ हमें किस तरीके से कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी है, परसों निफ्टी बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, डुअल एक्सपायरीज हम लोगों को आती हुई दिखाई दे रही हैं, तो कैसे टैकल करना है। सबसे पहले निफ्टी का आपको एक इंपॉर्टेंट लेवल में आपको मार्क करके दे देता हूं। देखिए सिंपल है, निफ्टी जब तक इस लेवल के ऊपर है 18,060 से 18,050 के लेवल के ऊपर है, हर डिप पे बाइंग आएगी। जैसे आज भी इस लेवल सीपीआर लेवल तक एक डिप आया 18,080 तक का, बाइंग आई, एक अच्छा मूव अपने को देखने को मिला, ठीक है। तो डिप पर बाइंग आएगी, ये अभी के लिए टेक्सचर बना हुआ है। एक्सिस बैंक के नंबर्स आए वो भी अच्छे हमें आते हुए दिखाई दिया, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, पिटाई एक्सिस की भी आज हो रही थी काफ़ी ज़्यादा, उसके बाद थोड़ी रिकवरी लोअर लेवल से आती हुई दिखाई दी है। डेटा वाइज अगर मैं देखता हूँ तो निफ्टी का डेटा अगर मैं लगाता हूँ 25 जनवरी एक्सपायरी का, तो उसमें हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है कि 18,100 पे बड़ा कॉल राइटर है, वो मार्केट को निकलने नहीं दे रहा है, और 18,200 पे भी आज के दिन अच्छी खासी कॉल राइटिंग हमें आती हुई दिखाई दिया। तो ये दो पोजीशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। कल अगर गैप अप हो जाता है एक और, अगर अमेरिका में एक और दिन की रैली बनती है सर्विसेज पीएमआई से पहले, हो सकता है शॉर्ट्स अपने शॉर्ट कवर करने की कोशिश करें, तो हम लोगों को एक बहुत अच्छी गैप अप अगर मिलता है तो अच्छी रैली देखने को भी मिल सकती है अगर हम लोग देखें तो। तो अभी के लिए अपने को क्या करना है, दो लेवल और रेंज मार्क कर लेनी है, आज का हाई और आज का लो। बहुत सिंपल है यार, ये आज का जो हाई है ये मल्टीपल टाइम्स जो है वो टेस्ट हो चुका है, ठीक है, 18,150 और 18,050।
आपको कुछ नहीं करना है, इस रेंज को प्ले करना है। जब तक ये रेंज ब्रीच नहीं होती तब तक डायरेक्शनल एग्रेसिव प्ले मत करिए, बिना मतलब कैपिटल बर्न होगा, कैपिटल में लॉस होगा और दिमाग भी खराब होगा भाई। तो 18,150 का लेवल रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आता है जो है वो शॉर्ट ट्रेड जो है वो इनिशिएट करने का सोचे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। 18,050 और 60 की रेंज में मार्केट कहीं भी आता है, आप लोग बाय करने का सोचे, ये मेरा व्यू रहेगा निफ्टी के लिए, ठीक है। बैंक निफ्टी में क्या है, बैंक निफ्टी की क्लोजिंग मुझे पसंद नहीं आई है, ठीक है, टू बी फ्रैंक। जहां पे हम लोग ओपन हुए थे और 43,000 पे जा सकते थे, वहां पे क्लोजिंग में जो ये लास्ट फाइव मिनट की अगर हम विक भी छोड़ देते हैं तो बयालीस आठ सौ के आसपास क्लोजिंग दिया है बैंक निफ्टी ने, which is not a good sign. तो अब अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए गैप अप। अगर गैप डाउन हो जाता है कल बैंक निफ्टी तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि डेटा में अगर मैं देखता हूं तो 43,000 के आसपास मैसिव कॉल राइटर अब खड़ा हो गया है। तो अगर कल गैप डाउन हो जाता है तो उसके बाद 43 निकालना और मुश्किल हो जाएगा। तो बेस्ट के सिनेरियो बुल्स के लिए क्या हो सकता है कि हम गैप अप करें, 43,000 के लेवल के ऊपर ही ओपन हो और फिर कवरिंग के साथ हम लोग ऊपर की साइड जाते हुए दिखाई दे, क्योंकि आज बैंक निफ्टी के पास पूरा मौका था भाई, डेटा बहुत स्ट्रांग था, 1.3 का पुट कॉल रेशियो था, उसके बावजूद बैंक निफ्टी आज नहीं निकाल पाया 43,000 को, वो मेरे लिए थोड़ा चिंता का सबब है। तो ये एक बड़ा कैटलिस्ट है कि 43,000 पे बहुत बड़ा कॉल राइटर है, पुट राइटर से डबल, जितना हाईएस्ट पुट राइटर है इस वक्त बयालीस पाँच सौ पे, उससे डबल क्वांटिटी में कॉल राइटिंग 43 पे हो चुकी है। तो it's a massive massive resistance अभी के लिए, तो ये अपने को देखना होगा। डाउनसाइड में अगर मैं बात करता हूं तो कौन से स्विंग्स इंपॉर्टेंट है, तो ये स्विंग एक इंपॉर्टेंट मेरे को दिखाई दे रहा है, ठीक है, 42,680 का लेवल, इसके नीचे अगर मार्केट ड्रिफ्ट करता है तो हम लोग शॉर्ट का ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं इस वाले स्विंग तक के लिए, ठीक है, 42,450 तक के लिए। अपसाइड में मेरे को एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिखाई दे रही है क्या? बिल्कुल इस टाइप की एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिखाई दे रही है। तो अगर कल गैप अप हो जाता है, माइनर गैप अप हो जाता है और हम लोग बयालीस आठ सौ पिछहत्तर के ऊपर सस्टेन करने लगते हैं तो हम लोगों को एक अच्छा ट्रेड देखने को मिल सकता है। कहाँ तक का? 43,050 तक का। 43,050 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो हम लोग एक बड़ा ट्रेड ले सकते हैं और उसके बाद 43,250 तक की जगह मेरे को दिखाई देती है। अब फिन निफ्टी की बात कर लेते हैं, क्योंकि कल एक्सपायरी है फिन निफ्टी की और बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट होगा। देखिए एक ट्रायंगल पैटर्न में फिन निफ्टी जो है वो जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इसको मैं थोड़ा नीचे की साइड एक रेंज बना देता हूं, क्योंकि कई बार ये ट्रायंगल ब्रेकआउट होने की कोशिश हुई बट वो सस्टेन सस्टेनेबिलिटी नहीं हमें देखने को मिली। तो इस टाइप का एक पैटर्न जो है वो फिन निफ्टी में हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब क्लियर कट आपके लिए क्या है कि अगर हम 18,850 के नीचे फिन निफ्टी जाता है तो शॉर्ट का ट्रेड बनेगा और इस शॉर्ट के ट्रेड में हमारा जो पहला टारगेट होगा वो ये कंसोलिडेशन जोन का अपसाइड का बैंड होगा, दैट इज अठारह हज़ार सात सौ सत्तर, eighteen seven seventy seven eighty के लेवल्स हम लोगों को फिन निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। ऑन द अपसाइड में ये वाला स्विंग अगर ब्रीच हो जाता है जो कि 18,900 का, तो हम लोगों को एक अच्छा ट्रेंड देखने को मिल सकता है ऊपर की साइड को। ऊपर की साइड में हम लोगों को देखने को मिल सकता है 18,960, 950 के लेवल बहुत आराम से जो है वो देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। और हाँ, अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।